लाख कोशिशों के बावजूद भी आगरा के ग्रामिड छेत्रों में चोरियों का ग्राफ रुकनी का नाम नहीं ले रहा समय समय पर पुलिस लोगों को जागरू करते हुई नजर आती है तो वहीं ग्रामिड इलाकों में पुलिस चेकिंग अभ्यान भी चला कर गस्त करती हुई नजर आती है लेकिन फिर भी चोर पुलिस को चनौती देते हुई नजर आ रहे है पूरा मामलत हाना मलपुरा छेत्र के गाउन जारू अकटराका है शादी में गई परिवार के घर से शातर चोरों ने अलमारी में रखे पैसो सहित सोने चानी के आबुशडों को लेकर रफू चक्कर हो गए जब रातरी को अनिल कुमार दुबे घर लोट कर आए तो घर और अलमारी के ताले तूटे देखे उनके पैरो तले जमिन खिसक गई पीडित ने बताया कि हम पूरे परिवार सहित घर का ताला लगा कर भाई की लड़की की शादी में वरुन फार्म हाउस ककुआ गए हुए थे जब रातरी को हम घर लोट कर आए तो अलमारी तूटी हुई पड़ी मिली वहीं उन्होंने बताया कि अलमारी में चाल लाख रुपे और दो अंगोठी सोने की एक जोडी पाजेव चांदी की चोल ले गए हैं उन्होंने बताया कि मोनु कुंतल पुत्र सत्यवीर निवासी सोख मगोर्रा हमारे बेटे के साथ भरती देख रहा था उसी ने किसी से नौकरी के लिए चार लाख रुपे की बात की थी वहीं बैंक से पैसे निकलवा कर लाया था कि देखा तो आलवारी भी पूरी खुली परी मिली उसमें से चीज पैसे और गैले गैले कितनी पैसे गए हैं चार लाख और क्या गैनों में क्या है गोटी एक जोरी पाई अच्छ तो किसी पर सके है आपको हाँ मैं सके है किस पर जो हमारे बच्चे की नोकरी लेवाने के की वोई पैसा निकलबा कि लाई अपने हाँ से और उसको यह भी माले में के पैसा कहा रखा हूआ है क्या नाम है उसका नाम ए मोनू कहा का निवासी है वो अपना सौख मोहरा लोघ्या पट्टी करके गाँ है तो थाने में तेरीर देती है हाँ थाने में जाके मने राध प्रसासन से क्या चाहते हैं प्रसासन से चाहते हैं कि अमारी जांस होनी चीजिए और प्रसाने प्रभारी इश्वर चंद तोमन ने बताया कि रात्री जारुआ कट्रा में चोरी हुई थी पीडित नाम जद रिपोर्ट दर्ज कराई है पुलिस मौके पर पुलिस ने शक के अधार पर एक अव्यक्ति को हिरासत में ले लिया है वहीं तैरीर के अधार पर अग्रिम कारिवाई की जाएगी आगरा देहात से प्रात हदर पर नियूज के लिए कनया लाल दुबे की खास रिपोर्ट